गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे अनावृत बीजी पौधों के सामान्य लक्षण, जनरल कैरेक्टर्स ऑफ gymnosperm. आइए देखते हैं इसके क्या-क्या कैरेक्टर हैं। पहला है, पौधे प्रायः बहुवर्षीय और काष्ठीय होते हैं। पौधे यानी प्लांट प्रायः बहुवर्षीय यानी पेरेनियल और वुडी होते हैं। फिर है, पौधे प्रायः मरुद्भिद स्वभाव के होते हैं। मरुद्भिद यानी जीरोफाइट स्वभाव के होते हैं। ठीक है, मुख्य पौधा बीजाणुद्भिद होता है जो जड़, तना तथा पत्तियों में विभेदित होता है। मुख्य पौधा यानी प्लांट स्पोरोफाइटिक होता है जो रूट, स्टेम तथा लीफ में विभेदित होता है। जड़ें प्रायः मुशला एवं शाखित होती हैं। ठीक है, जड़ें प्रायः कैसी होती हैं? टैप रूट एंड ब्रांचेड होती हैं। फिर है, तने प्रायः ऊर्ध्व यानी इरेक्ट, शाखित, कभी-कभी अशाखित जैसे साइकस होते हैं। फिर है, पत्तियां एक प्रकार की अथवा दो प्रकार की हो सकती हैं। पत्तियां यानी लीफ एक प्रकार की या दो प्रकार की यानी डाइमॉर्फिक हो सकती हैं। पहला है फोलिएज पत्तियां यानी फोलिएज लीव्स, ये हरी, सरल अथवा संयुक्त होती हैं। हरी यानी ग्रीन, सरल अथवा संयुक्त यानी कंज्वाइंट होती हैं। दूसरा है सल्क पत्तियां, ये अत्यंत सूक्ष्म, सूखी तथा भूरे रंग की होती हैं। ठीक है, ये कैसी होती हैं? ब्राउन कलर की। फिर है गणनिटेल्स को छोड़कर जाइलम वाहिनिकाओं तथा जाइलम मृदुतक का बना होता है। किसका बना होता है? जाइलम ट्रैकिड्स तथा जाइलम पेरेन्काइमा का बना होता है। फिर है फ्लोएम चालनी कोशिकाओं तथा फ्लोएम पेरेन्काइमा का बना होता है। चालनी कोशिकाओं यानी सीव सेल्स तथा फ्लोएम पेरेन्काइमा का बना होता है, अर्थात फ्लोएम ऊतक में सह कोशिकाओं यानी कंपेनियन सेल का अभाव होता है। लगभग सभी पौधों में द्वितीयक वृद्धि यानी सेकेंडरी ग्रोथ पाई जाती है। पौधों में वायु परागण, वायु परागण यानी विंड पोलिनेशन भी होता है। ये देखिए कुछ ये है, ये देखिए साइकस हो गया, ये है हमारा पाइनस, ये हो गया गिंगो, ये हो गया नीटम। ठीक है, अब इसके आगे का हम अगले दिन देखेंगे।